राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पूछा चौथा सवाल। गुजरात की चुनावी जंग के बीच ट्विटर पर लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से 22 साल के गुजरात के कामकाज का हिसाब किताब मांग रहे राहुल गांधी ने इस बार शिक्षा की बदहाली को लेकर सवाल पूछा है। राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री से जवाब मांगा है कि आखिर गुजरात में शिक्षा को लेकर इतनी बदहाली क्यों है, गुजरात 26वें पायदान पर क्यों है। राहुल गांधी ने अपने चौथे ट्वीट में पूछा है कि प्रधानमंत्री जी, मेरा चौथा सवाल शीर्षक के साथ ये सवाल करते हुए राहुल गांधी ने कहा है कि सरकारी स्कूल कॉलेज की कीमत पर किया शिक्षा का व्यापार, महँगी फीस से पड़ी हर छात्र पर मार, न्यू इंडिया का सपना कैसे होगा साकार। अपने शायराना अंदाज में राहुल गांधी ने गुजरात में शिक्षा की बदहाली को लेकर सवाल पूछा। राहुल गांधी ने दावा किया कि सरकारी शिक्षा पर खर्च में गुजरात देश में 26वें पायदान पर क्यों है, युवाओं ने क्या गलती की है। इससे पहले राहुल गांधी ने अपने तीसरे सवाल में गुजरात में बीजेपी सरकार पर बिजली खरीदकर निजी कंपनियों का फायदा पहुंचाने का आरोप लगाया था। वहीं दूसरे सवाल में राहुल गांधी ने गुजरात के कर्ज के बारे में बताया था। राहुल गांधी ने दावा किया था कि उन्नीस सौ पचानवे में गुजरात पर नौ हज़ार एक सौ तिरासी करोड़ का कर्ज था, जो 2017 में बढ़कर दो लाख इकतालीस हजार करोड़ हो गया। जबकि अपने पहले सवाल में राहुल गांधी ने घर के वादों को लेकर प्रधानमंत्री से जवाब मांगा था। हालाँकि बीजेपी राहुल गांधी के इस ट्वीट को लगातार कोई तवज्जो नहीं दे रही है। बीजेपी पलटवार करते हुए 70 साल के कामकाज का हिसाब मांग रही है और कह रही है कि Congress ने जो लूट मचाई उसका भी हिसाब Congress को देना चाहिए। दरअसल गुजरात चुनाव की सियासी लड़ाई एक तरफ जहाँ सियासी जमीन पर लड़ी जा रही है, तो वहीं दूसरी लड़ाई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर, जहाँ Congress और बीजेपी के बीच आरोप प्रत्यारोप लगातार जोर पकड़ रहे हैं और ताजा कड़ी में राहुल गांधी लगातार सवाल पूछ रहे हैं। ट्विटर पर एक और सवाल दागा है जिसमें 22 साल के गुजरात के शासन पर हिसाब किताब मांगते हुए शिक्षा की बदहाली पर सवाल उठाते हुए राहुल गांधी ने जवाब मांगा है, लेकिन बीजेपी ने इन तमाम आरोपों को नकार दिया है और उल्टा सवाल यहां पर Congress के 70 साल के कामकाज को लेकर पूछा है।